और देखिए, ये जो आंकड़े आए और bihar में जो जातीय सर्वेक्षण कराया गया, ये तो भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार थी मिली-जुली, नीतीश जी मुख्यमंत्री थे, हमारे दो डिप्टी CM थे, उस समय कराया गया। हम कर्पूरी ठाकुर जी के फॉलोअर हैं, तो लोहिया जी और कर्पूरी ठाकुर जी क्या बोलते थे कि जितनी जिसकी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। छत्तीस परसेंट के नाम पर राजनीति किए, कर्पूरी जी के नाम पर राजनीति किए, लेकिन कर्पूरी जी के कुनवा को कहीं डेवलप ही नहीं होने दिया इन लोगों ने। अब तो तकाजा ये है कि छत्तीस परसेंट ईबीसी है, करीब करीब उन्नीस बीस परसेंट दलित है। तो जब अति पिछड़ा छत्तीस परसेंट है तो तकाजा तो यह है कि अब अति पिछड़ा को मुख्यमंत्री बना दीजिए।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं news4Nation. Bihar में जातिगत जो है वो जनगणना हो चुका है और इसको लेकर तलवारें जो हैं वो खिंच चुकी हैं। बीजेपी वाले लगातार हमलावर हैं सरकार पर और एक आरोप लगा रहे हैं कि ये जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ झाला तो है ही। साथ इस वक्त बात करने के लिए बीजेपी के वरिष्ठ नेता Rameshwar Chourasiya होंगे, जो कि खुद ईबीसी से आते हैं और इस आंकड़े के मुताबिक छत्तीस फीसदी जो लोग हैं वो ईबीसी के अंदर आते हैं। तो ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि क्या bihar में आने वाले वक्त में बड़ा समीकरण या बड़ा उलटफेर इस जो जाति के जो लोग हैं उनके ज़रिए हो सकता है और क्या बदलाव अब आने वाले दिनों में होना चाहिए। तो सबसे पहले आपका स्वागत है Rameshwar Chourasiya जी।
धन्यवाद।
जो आंकड़े आए हैं उसको लेकर क्या कहेंगे आप? छत्तीस फीसदी है ईबीसी।
और देखिए, ये जो आंकड़े आए और bihar में जो जातीय सर्वेक्षण कराया गया, ये तो भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार थी मिली-जुली, नीतीश जी मुख्यमंत्री थे, हमारे दो डिप्टी CM थे, उस समय कराया गया। विधानसभा से उस समय सहमति मिली इसको। अब जो आंकड़े आए हैं तो ये बात सही है, ये लोग कहते तो हैं कि हम लोहिया के फॉलोअर हैं, हम कर्पूरी ठाकुर जी के फॉलोअर हैं। तो लोहिया जी और कर्पूरी ठाकुर जी क्या बोलते थे कि जितनी जिसकी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, यही था ना। तो आप देख लीजिए कि पिछले करीब तैंतीस सालों से किसकी सरकार चल रही है bihar में, कौन लोग हैं, पहले का भूल जाइए कौन लोग हैं। जब से वीपी सिंह के समय सत्ताईस परसेंट ओबीसी को रिजर्वेशन दिया गया, उसके बाद से ओबीसी के चैंपियन ये लोग बने, तो ओबीसी में ही ईबीसी आता था। आज जो सर्वेक्षण हुआ उसमें क्लियर हो गया कि छत्तीस परसेंट को लोगों ने हाशिए पर रखा था। ये पावर पॉलिटिक्स, तैंतीस साल तक वही पिछड़े लोग राज कर रहे हैं और अति पिछड़ा का नारा देते हैं, तो छत्तीस परसेंट लोगों की तो भागीदारी दी नहीं वहां।
छत्तीस परसेंट के नाम पर राजनीति किए, कर्पूरी जी के नाम पर राजनीति किए, लेकिन कर्पूरी जी के कुनवा को कहीं डेवलप ही नहीं होने दिया इन लोगों ने साजिश के तहत। तो जो सर्वेक्षण आया है, मैं ये मांग करता हूं और होना भी चाहिए कि आपने सही किया, ये कर दिया कि जितनी जिसकी संख्या भारी उस उतनी उसकी हिस्सेदारी। तो अब तो तकाजा ये है कि 36 परसेंट ईबीसी है, करीब करीब 19-20 परसेंट दलित है। तो जब अति पिछड़ा 36 परसेंट है तो तकाजा तो यह है कि अब अति पिछड़ा को मुख्यमंत्री बना दीजिए और दलित को उप मुख्यमंत्री बना दीजिए। यही ना नैतिकता की मांग है।
और मुसलमान?
आप आप कहना जो चाह रहे हैं, हाँ, आप वो, ये तो पंद्रह में क्यों नहीं किया इन्होंने? पंद्रह में जब मुसलमानों की इतनी संख्या थी, इनके यहाँ से सबसे पावरफुल नेता हुआ करते थे अब्दुल बारी सिद्दीकी जी, उस समय भी बात उठी थी, तो उनको उप मुख्यमंत्री क्यों नहीं बनाए? अब सवाल है कि आप भारतीय जनता पार्टी पर अटैक करते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी ने तो अति पिछड़ा को प्रधानमंत्री बनाया पहली बार इस देश में। पिछड़े थे एक दो साल के लिए, अति पिछड़ा को प्रधानमंत्री बनाए और दलित आदिवासी को राष्ट्रपति भी बनाया। अटल जी के समय भी ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति हमने एक दलित को बनाया था, दलित के बाद वो एक वैज्ञानिक को बनाया था। तो bihar में भी देखिए, जब भाजपा सरकार में थी तो हमारा जो हमारे कोटे में उप मुख्यमंत्री की कुर्सी थी, तो एक मुख्यमंत्री हमारा अति पिछड़ा था कि नहीं था, बनाया था हमने। तो आज इन लोगों ने ये घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं, तो ये तकाचा है समय का कि आप कुर्सी छोड़ें, मुख्यमंत्री किसी अति पिछड़े को दें और संख्या के आधार पे दो बना दीजिए, तीन बना दीजिए, दलित हो गया, माइनॉरिटी हो गया, आप उप मुख्यमंत्री बनाइए।
लेकिन ऐसे क्या bihar आगे बढ़ेगा? कोई और, हाँ, कोई और भी तरीका हो सकता है ना ई ईबीसी को आगे बढ़ाने का।
नहीं, जो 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 राजनीति चल, देखिए जो राजनीति चल रही है, अगर आपने सर्वे कराया इसके लिए, वोट बैंक की राजनीति के लिए, तो सवाल है कि वो वोट बैंक भी देख रहा है कि आप कौन सा राजनीति कर रहे हैं।
हाँ, हाँ,
हुँ? आपने क्या किया था? मैं आपकी बात से सहमत हूं, राजनीति तो विकास की होनी चाहिए, मैं उस पर आ रहा हूं, लेकिन आप क्या किए? एक दलित को मुख्यमंत्री भी आपने बनाया, तो क्या किया था? आठ नौ महीने में हटा दिया। मांझी जी मुख्यमंत्री बने थे, इन्होंने ही बनाया था, हम लोग समर्थन भी कर रहे थे, हम लोग हटाना भी नहीं चाहते थे, इन्होंने हटा दिया। दूसरा, कर्पूरी ठाकुर जी जब बने मुख्यमंत्री, साजिश के तहत उनको भी एक डेढ़ साल में हटा दिया गया, आपको पता ही है। तो आप शुरू से अपनी कुर्सी बचाने के लिए दलितों के साथ साथ भी आपने छल किया, और अति पिछड़ों के साथ भी छल किया और माइनॉरिटी के साथ भी छल किया। तो ये घड़ियाली आंसू आप बाहर हैं। और बीजेपी तो हर समय, जैसे मैंने आपको बताया, हमारे माननीय प्रधानमंत्री ही हमने तो अति पिछड़े को बनाया। जब हमें bihar में मौका मिला तो पिछड़े, अति पिछड़े को उप मुख्यमंत्री बनाया, तो आप भी बनाइए, उप मुख्यमंत्री की कुर्सी दीजिए। जब यही राजनीति का स्तर है, करना है इसी पे, तो bihar के विकास की बात कौन करेगा? मैं आपको बता, आप एजुकेशन सुधारे होते, अगर गवर्नमेंट स्कूल सही होते तो हमारे जैसा अति पिछड़ा आदमी गांव के स्कूल से पढ़ के आया है, वो कहां जाएगा? उसके पास कहां पैसा है कि प्राइवेट स्कूल में पढ़ेगा? स्वास्थ्य के कारण कितनों की मृत्यु हो रही है आपको पता ही नहीं है। जिले अस्पताल का बुरा हाल है, प्रखंड अस्पताल का बुरा हाल है, तो आप उसको अच्छा करेंगे नहीं, आप सिर्फ राजनीति के लिए सब करते रहेंगे। तो मुझे लगता है कि अगर ये सर्वे हुआ है तो सर्वे का समर्थन हम लोगों ने किया था। आप अपनी नीयत साफ कीजिए और इस पर अमल कीजिए।
अच्छा, एक सवाल मेरा यह है कि क्या बीजेपी जो है वो महागठबंधन के चक्रव्यूह में फंसती हुई जा रही है इस आंकड़े आने के बाद? क्योंकि लगातार बीजेपी कह रही है कि हम तो समर्थन करते हैं, लेकिन आंकड़े में ये जो झोल बता रही है आप, आपकी पार्टी, इसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए क्या है, जो लोग चैंपियन बनते हैं ओबीसी बीसी, देखिए भारतीय जनता पार्टी तो कभी जात की राजनीति की नहीं।
हम्म।
हमारे यहाँ अटल जी भी प्रधानमंत्री रहे, मोदी जी भी प्रधानमंत्री हैं, बहुत सारे मुख्यमंत्री होते हैं। हमने कभी जात के नाम पर तो बनाया नहीं, हमने विकास के नाम पर बनाया। सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास।
लेकिन आप CM अभी कह रहे हैं कि Nitish Kumar को हटा के, ये, ये तो जात वाली पॉलिटिक्स हुई ना।
नहीं, ये, ये जो, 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 जो सर्वे इन्होंने कराया, इसी के कराया ना, ये ना कहते हैं कि जिसकी जितनी संख्या भारी होती वो ये इन्हीं का नारा है, इसी पर मैं बोला आपको।
हाँ।
हम तो ये काम करते नहीं बीजेपी, वो सबका विकास का काम, हम विकास की बातें करते हैं। आज जो रोड का विकास हो रहा है, इसका विकास हो रहा है, हम विकास की बात करते हैं, हम आप ही की बात पर आते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने कभी जात की तो राजनीति नहीं की, लेकिन जब आप इस पर कराए तो जो क्लास है, अगर आप यही राजनीति कर रहे थे तो अभी तक पार्लियामेंट में ये लागू तो हुआ बावन से वीपी सिंह के समय, तो सारे दलों ने, आप ओबीसी के चैंपियन है तो ओबीसी को टिकट क्यों नहीं दिए? आज भी पार्लियामेंट में जिसकी बावन परसेंट जनसंख्या है उसके बाईस परसेंट सांसद हैं। आप जो बातें कर रहे हैं, और जो उसमें जिनकी संख्या बीस परसेंट है उनके बयालीस तैतालीस परसेंट सांसद हैं। तो ये हर पार्टी, हर पार्टी का आज नैतिक, ये नैतिकता का तकाजा है कि हर पार्टी अगर सबका विकास चाहती है तो उसकी संख्या के आधार पर उस समाज को टिकट दे। आखिर सर्वे का क्या मतलब हुआ? उस संख्या के आधार पर उसके विकास की बात हो।
अगर आरक्षण की बात आप करते हैं तो गरीब तो सब में है, दलित में भी गरीब है, ईबीसी में गरीब है, ओबीसी में गरीब है, तो क्या स्वर्णों में गरीब नहीं है? स्वर्ण के लोगों का पलायन नहीं है? स्वर्ण लोग bihar से जाकर के बाहर में नौकर का काम नहीं कर रहे हैं? तो विकास होगा तो सबका विकास होगा, उसमें जाति नहीं देखी जाती है। लेकिन आप हर जाति को बांट रहे हैं इसमें, तो बांट रहे हैं तो उसकी हिस्सेदारी दीजिए, आप शुरुआत कीजिए। जैसे आपने पंचायत में शुरुआत की, तो आखिर विधानसभा में, पार्लियामेंट में क्यों नहीं दे रहे हैं? अब अब महिला आरक्षण पर ही लोग बोल रहे हैं, तो किसने रोका है भाई? आप ओबीसी दलित महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा टिकट दीजिए, आप अति पिछड़े लोगों को, महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा टिकट दीजिए। तो ये तो सबका नैतिक तकाजा है। अगर आप बात करेंगे तो दूसरा भी इसका बात करेगा।
आपकी पार्टी देगी इस सर्वे, जि-, जिस हिसाब से सर्वे आए हैं उस हिसाब से आपकी पार्टी देगी?
देखिए सर्वे के हिसाब से एक चीज तो देखिए, सर्वे के हिसाब से एक चीज तो तय हो गया कि, कि आपको याद है कि ये सर्वे हुआ था 1931 में, तो उस समय के भी आंकड़े हैं।
हाँ।
ये बात सही है कि वो आंकड़े थे तब bihar एक था, bihar का बंटवारा हो गया, झारखंड भी हो गया और bihar हो गया। तो बंटवारे के बाद स्वाभाविक है कुछ संख्या उधर चली जाती है, कुछ इधर रह जाती है। जैसे पहले आदिवासियों की संख्या ज़्यादा होती थी, यहाँ साढ़े सात परसेंट थी ना जिनको रिजर्वेशन मिला, लेकिन अब ज़्यादा झारखंड में आदिवासी चले गए, हो सकता है वो संख्या वहाँ बीस परसेंट हो, इसीलिए दलित की बढ़ गई। तो ये दो चार परसेंट बढ़ना घटने की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि जब आपने कराया, आपकी नीयत साफ है, तो उस नीयत के अनुसार अब तो इस सब का सब पर बंदिश हो गया, सबको सोचना पड़ेगा कि भाई हम सबकी भागीदारी देंगे नहीं तो हमारे साथ लोग क्यों रहेंगे। सवाल किसी पार्टी का नहीं है, बीजेपी, कांग्रेस, आरजेडी, जेडीयू का नहीं है। जो जिस पर्पज से कराया गया, 31 में भी इसी पर्पज से कराया गया। उसमें एक और मामला आता है आर्थिक।
हम्म,
जब तक आर्थिक नहीं कराएंगे तो ये कराने का कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है।
हम्म, कोई फायदा नहीं।
जैसे मान लीजिए आज आप मालूम है आरक्षण दिया गया, हम इस आरक्षण से बहुत खुश हैं, ओबीसी आरक्षण जो दिया गया, आरक्षण की इंप्लीमेंटेशन से खुश हैं। क्यों? अगर एक बार आप क्लास ऑफिसर बन गए, वन इंजीनियर बन गए, आईएएस बन गए, तो उसके बाद आपके परिवार को आरक्षण नहीं मिलेगा, अब मिलना भी नहीं चाहिए, तभी तो नीचे वाले को फायदा होगा। तो जो रियली अंतिम पायदान पर बैठा हुआ व्यक्ति है, जो दीनदयाल जी कहते थे अंत्योदय, जो अंतिम पायदान पर बैठा हुआ है, निचले पायदान में, उसका विकास होना चाहिए, वो समाज के किसी भी वर्ग से आता हो। हाँ, जहां तक आज समाज जागृत हो गया है तो पॉलिटिकल भागीदारी चाहिए, तो ये हर पार्टी के लिए अब ये सोचने पर मजबूर करेगी कि भाई संख्या के आधार पर हम नहीं देंगे तो वो समाज नाराज होगा, हमको वोट क्यों देगा। ये हो गई वोट की राजनीति। लेकिन भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आती है वोट की राजनीति सिर्फ करके नहीं, वो सत्ता चाहिए विकास के लिए। आज देखिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो अटल जी के नेतृत्व में चल रही है, ठीक है, अपोजिशन को जो बोलना है बोले। आज बताइए जैस-, जैसी सड़कें देश में बनी है वो कभी इंफ्रास्ट्रक्चर था क्या? जिस तरह के मेडिकल बन रहे हैं, आई, आई I T कितने बन गए, एम्स कितने बन गए, क्या इसकी संख्या बढ़नी नहीं चाहिए थी पॉपुलेशन के आधार पे? वो बना कि नहीं बना? आपको एक मैं उदाहरण बता रहा हूं कि patna एम्स का शिलान्यास कब किया था? माननीय भैरव सिंह शेखावत जी उपराष्ट्रपति जी किए थे, अटल जी प्रधानमंत्री थे, नीतीश जी भी उस समय थे। ये करीब दो हज़ार एक दो में किया गया था। उसी के आसपास इस ब्रिज का भी शिलान्यास किया गया था, जो, अ, अ, जो ये, अ, जेपी सेतु बोलते हैं ना, कि गांधी सेतु बोलते हैं, जेपी सेतु।
हाँ, सोनपुर और दीघा, हाँ जेपी
लेकिन दस साल तक ये लटका रहा कि नहीं लटका रहा? दस साल को हुआ कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
तो जैसे ही मोदी जी की सरकार है ये, मुझे लगता है तीन चार साल के अंदर एम्स भी चालू हो गया और ब्रिज भी चालू हो गया। तो हम कितने तेजी से काम करते हैं। अगर दो साल में बिल्डिंग बननी है तो तय है कि वो डेढ़ साल में मोदी जी के राज में बनेगा। तो विकास की गति इतनी तेज हुई, तो जब विकास की गति तेज होती है तो लोगों को रोजगार भी मिलता है, नौकरियां भी मिलती है, वो तो ये लोग जोड़ते नहीं है। तो मैं ये कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी विकास के नाम पर, लेकिन अगर विकास करना है और bihar का विकास करना है तो भारतीय जनता पार्टी ही करेगी। लेकिन अब आखिर सब समाज को जोड़ करके सब समाज की आवाज को तो बुलंद करना ही पड़ेगा। तो सही बात है, अति पिछड़े अगर छत्तीस परसेंट है, इसीलिए मैंने मांग किया कि बात संख्या की करते हो तो अति पिछड़े छत्तीस परसेंट उसको मुख्यमंत्री बना दो। जो दूसरा तबका छूट गया है, दलित को भी कभी मौका नहीं मिला, उसको उप मुख्यमंत्री बना दो।
चलिए, ये थे Rameshwar Chourasiya जो कि बड़े नेता हैं, बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं में से एक माने जाते हैं, और ये मांग कर रहे हैं कि CM Nitish Kumar को जो है वो गद्दी छोड़ देनी चाहिए और किसी अति पिछड़े को मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जो है वो किसी दलित को बना देना चाहिए। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।